Hello friends, welcome back MK knowledge group में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में बात करेंगे कंप्यूटर के सामान्य प्रश्न जो कि सीजी व्यापम में प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को हमने इसमें समावेश किया है। तो वीडियो के आप अंत तक बने रहिएगा, प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इसी प्रकार के नए नए वीडियो आपको हमारे चैनल में देखने को मिलेगा। आज कंप्यूटर के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का इसमें हम संग्रह लेकर आए हैं और यह टेस्ट के रूप में आपको काफ़ी बेनिफिट प्राप्त करेगा। आप समझ सकते हैं कि कितने क्वेश्चनों को आप बना पा रहे हैं और कितने क्वेश्चन आपसे नहीं बन पा रहे हैं। इन सभी चीज़ों को भी देखेंगे और व्यापम द्वारा जो आंसर लिए गए हैं उन सभी आंसरों को भी हम इसमें देखने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर का सामान्य प्रश्न जो है सभी एग्जामों में लगभग पूछ लिया जाता है और किसी किसी एग्जाम में तीन चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो सामान्य जनरल में, और यदि कंप्यूटर का सामान्य प्रश्न भाग का अगर अलग से आए तो लगभग बीस क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं। तो जैसा कि मंडी इंस्पेक्टर और जो भी हमारा संपरीक्षक है एग्जाम में, उसमें बीस नंबर के पूछे जाने की संभावना है। एसीएफ वगैरह में भी सामान्य जनरल में भी कई क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं। तो इन सभी दृष्टि से काफ़ी अच्छा रहेगा यह वीडियो, आप सभी के लिए काफ़ी बेनिफिट रहने वाला है। तो वीडियो का अंत तक रहिएगा। चलिए हम बात करते हैं। पहला यह क्वेश्चन है कि एक छोटा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस जिस पर डाटा जैसे गाना, टेक्स्ट या ग्राफिक इमेज डिजिटली इनकोड किया जा सकता है, तो उसके बारे में आपको बताना है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिए हैं। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि आप व्यापम के या टेस्ट रूप में ऐसे बैठे हुए हैं, उसी प्रकार से आपके आंसर दे सकते हैं। तो एक छोटा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस जिस पर डाटा जैसे गाना, टेक्स्ट तथा ग्राफिक्स इमेज डिजिटली इंकोड किया जाता है, क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर ए नंबर होगा, यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा डिवाइस जो फोटोग्राफ के रूप में डिजिटल डाटा को कंप्यूटर के एकत्रित कर सकता है, क्या कहलाता है? इसको बताना है आपको। ऐसा डिवाइस जो फोटोग्राफ के रूप में डिजिटल डाटा को कंप्यूटर में एकत्रित कर सकता है कहलाता है सी नंबर, यानी कि डिजिटल कैमरा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप लोग इसको इस प्रकार से पढ़ें जैसे कि हम एग्जाम में ही टेस्ट को दे रहे हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं। एक सर्च इंजन का प्रोग्राम है जो सर्च करता है, क्या सर्च करता है? एक सर्च इंजन का प्रोग्राम है जो सर्च करता है, इसका राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर, अर्थात यहाँ पर दिया है अंकित सर्च टर्म्स के सूचना के लिए वेब पेज, यानी कि जो भी हम अंकित करते हैं सर्च टर्म्स में, उनके द्वारा जो भी सूचनाएं होती हैं वो वेब पेज के रूप में हमें प्राप्त होता है। एक सर्च इंजन का एक प्रोग्राम है जो सर्च करता है। चलिए नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी चीज़ उपयोग करके एक वेब पेज लोकेट किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, वेब पेज से क्वेश्चन पूछा जा रहा है और इन सभी टॉपिक्स को भी आपको कवर करना होगा। तो इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ठीक है, ऐसा कौन सा चीज़ है जो कि एक वेब पेज को क्या करता है, लोकेट करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर के द्वारा एक वेब पेज को लोकेट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट है, इनमें से किस वर्ष गूगल स्थापित हुआ था? देखिए गूगल का स्थापना वर्ष पूछा है, कभी माइक्रोसॉफ्ट का स्थापना वर्ष पूछता है तो कभी कंप्यूटर का स्थापना वर्ष या कंप्यूटर का डेट भी पूछ लिया जाता है। इस प्रकार के जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो गए उन सभी के डेट भी आपको याद रखने चाहिए कि किस वर्ष लॉन्च हुए थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, उन्नीस सौ अंठानवे में गूगल की स्थापना हुआ था, यानी पहली बार गूगल संचालित किया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा मालवेयर है? इस प्रकार से एंटीवायरस के रूप में भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। इसमें से आपको मालवेयर बताना है कि कौन सा मालवेयर नहीं है। यहाँ पर क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना चाहिए, कभी-कभी है या कभी-कभी नहीं है, जैसे शब्दों का भी यहाँ पर प्रयोग होता है, तो इन सभी चीज़ों को भी माइनर मिस्टेक में हम समझ सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा कौन सा मालवेयर नहीं है, तो इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, यानी कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एक मालवेयर नहीं है, यह मालवेयर के अंतर्गत नहीं आता है। जबकि वार्म हो गया तथा स्पैम हो गया तथा कंप्यूटर वायरस जो है वो क्या है, मालवेयर के अंतर्गत आते हैं। इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या होगा, सी होगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को और हम पढ़ रहे हैं। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो का आप अंत तक बने रहिएगा और एक दो बार निश्चित रूप से आप देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा और इसमें से कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को भी मिलेंगे, जैसे कि आप टेस्ट में ऐसे देख पा रहे होंगे। जैसे कि एम पी ई जी का मतलब निम्न में से कौन सा है, इसको राइट आंसर बताना है। एम पी ई जी का मतलब आप लोग सभी लोग जानते होंगे, इसका आसान क्वेश्चन है, कई बार यह क्वेश्चन रिपीट किया गया है। इसका राइट आंसर व्यापम द्वारा व्यापम द्वारा विलोपित किया गया है। इसका राइट आंसर होता, होता है एम पी ई जी का मूवी, मूवी जो है प्रोटेक्शन एक्सपेरिमेंट ग्रुप, बट यहाँ पर इसको विलोपित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए यू ऑडियो फॉर्मेट किस कंपनी ने डेवलप किया है? इस प्रकार से कोई भी कंपनी द्वारा किसी भी कंपनी को डेवलप किया जाता है तो उसके फॉर्मेट को यहाँ पर पूछ लिया है। इन सभी चीज़ों को भी आप देखेंगे। ए यू ऑडियो फॉर्मेट किस कंपनी ने डेवलप किया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर, यानी कि सन कंपनी ने इसे डेवलप्ड किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा मल्टीमीडिया तत्व कंप्यूटर पर सर्वाधिक परफॉर्मेंस डिमांड करता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इस प्रकार से मल्टीमीडिया से क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलते हैं, तो इन सभी चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना चाहिए। इनमें से कौन सा मल्टीमीडिया तत्व कंप्यूटर पर सर्वाधिक परफॉर्मेंस डिमांड करता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर, यानी कि वीडियो। वीडियो कब ही चलता है जब मल्टीमीडिया पर सर्वाधिक यदि अच्छे से परफॉर्मेंस का डिमांड करता है तो वह मल्टीमीडिया में सर्वाधिक क्या होता है, वीडियो का ही होता है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन दिया है कि आधुनिक एक बार लिखने योग्य ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस कौन सा है, तो आधुनिक युग के इसके बात कर रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि C D ROM disc. C D ROM disc क्या है, आधुनिक एक बार लिखने योग्य ऑप्टिकल स्टोरेज मीडिया है। ठीक है, एक बार सी डी रोम यानी कि रीड ओनली मेमोरी है, इसमें एक बार यदि लिख दिया जाए तो केवल रीड ओनली मेमोरी हो जाता है, केवल रीड आप करेंगे, लिखने योग्य है, बार बार इसमें लिखा नहीं जा सकता है। चलिए नेक्स्ट है, एक ईमेल भेजने के जैसा है, इसका राइट आंसर बताना है। एक ईमेल भेजने के जैसा है क्या है, इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? तो एक ईमेल भेजने के जैसा एक कहानी बोलना, एक पत्र लिखना, एक ड्राइंग बनाना तथा इनमें से कोई नहीं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सभी लोग इसका आंसर आप लोग दे दिए होंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक पत्र लिखना, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मेल ही होता है, यानी कि ईमेल के द्वारा हम एक पत्र को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजते हैं, जैसा कि पहले पत्र को भेजा जाता था पोस्टमैन के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आईपी एड्रेस। सभी लोग जानते होंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, हर एग्जाम में देखने को किसी न किसी प्रकार से मिल ही जाता है इस टॉपिक से, तो इस टॉपिक्स को भी अच्छे से हम ध्यान रखते चलेंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा इंटरनेट प्रोटोकॉल। इसका राइट आंसर क्या होगा? इंटरनेट प्रोटोकॉल, आईपी का फुल फॉर्म जो है इसका एड्रेस पूछा था, ठीक है। एक ईमेल अकाउंट एक स्टोरेज क्षेत्र रखता है, प्राय इसे क्या कहा जाता है? सभी लोग जानते होंगे जो ईमेल को चलाते होंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि मेल बॉक्स कहलाता है, जहां पर एक ईमेल अकाउंट होता है, जहां पर स्टोरेज क्षेत्र रहता है, वह मेल बॉक्स के नाम से हम जानते हैं, जहां पर वहां पर हम किसी भी चीज़ को फिर से एक बार देख सकते हैं। एंटीवायरस से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। एंटीवायरस का यह क्वेश्चन है कि एंटीवायरस सॉफ्टवेयर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, इसको बताना है आपको। तो एंटीवायरस का जो सॉफ्टवेयर होता है वह क्या है, बी नंबर इसका राइट आंसर होगा, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर आता है। सॉफ्टवेयर की परिभाषाओं को आपने निश्चित रूप से पढ़ा होगा, डीसीए वगैरह भी आपने किया होगा। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का विस्तृत रूप से वहाँ पर देखने को मिलता है। अब एक मैं बता रहा हूँ, किरण प्रकाशन का एक बुक आती है जो लगभग 120 से 30 रुपये में आती है। वह किरण प्रकाशन का बुक बहुत ही अच्छा है, उसमें एंटीवायरस सॉफ्टवेयर के बारे में विस्तृत रूप से और अच्छे से दिया गया है। तो इस पुस्तक को आप वहां से भी देख सकते हैं। और सभी क्वेश्चन एंटीवायरस का या किसी भी क्वेश्चन जो कंप्यूटर का जो है, किरण प्रकाशन एक बहुत अच्छा प्रकाशन है उसका, और बहुत ही अच्छा बुक है। वह बुक मेरे पास भी उपलब्ध है और उसी से हम पढ़ाने की कोशिश भी करते हैं, उसी से हम छांटते हैं क्वेश्चनों को, आंसर को भी देखते हैं, काफ़ी अच्छा आंसर भी रहता है। तो आप हो सके तो किरण प्रकाशन की बुक से ही पढ़ेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एंटीवायरस प्रोग्राम का नुकसान आपको बताना है, क्या नुकसान है। एक नुकसान है, इसमें चार ऑप्शन आपको दिया गया है। चलिए इसका राइट आंसर हम बताते हैं। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, उन वायरस को खोज सकता है जिसके लिए प्रोग्राम लिखा गया है। तो एंटीवायरस का नुकसान यह होता है कि उन वायरस को खोज सकता है जिसके लिए यह प्रोग्राम लिखा गया है। सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, एक ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर का आप लोग परिभाषाओं को जानते होंगे, तो इसको निश्चित रूप से आप लोग बना देंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर, यानी कि सॉफ्टवेयर रूटीन, ठीक है, संग्रह। इसका राइट आंसर क्या होगा? सॉफ्टवेयर रूटीन संग्रह, ठीक है, याद रखेंगे। इसका राइट आंसर क्या होगा? सॉफ्टवेयर रूटीन संग्रह जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, यह सॉफ्टवेयर का रूटीन संग्रह कहता है। रूटीन का मतलब जानते होंगे, जैसे कि आप लोग सामान्य बोलचाल की भाषा में डेली रूटीन जिसके नाम से हम जानते हैं किसी भी चीज़ का, तो संपूर्ण जो कंप्यूटर का कार्यक्रम होता है वह डेली रूटीन के रूप में हम कह सकते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य महत्वपूर्ण रूप से वहाँ पर आपको देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है। तो मोबाइल जो लोग चलाते होंगे या निश्चित रूप से आप लोग यह क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। इसका राइट आंसर बी नंबर होगा, यानी कि बोडा जो है एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, सही है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर। जबकि एंड्रॉयड मोबाइल आपने चलाया होगा, ओपन बेस ओएस रहता है, विंडोज़ आपने देखा होगा, पर बोडा सॉफ्टवेयर जो होता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम का नहीं होता है, एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रयुक्त नहीं होता है। नेक्स्ट है, एफ एट बटन तीन बार दबाने पर वर्ड डॉक्यूमेंट में चयनित होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि एक पैराग्राफ। इसका राइट आंसर क्या होगा, एक पैराग्राफ। कंप्यूटर की सामान्य जानकारी से पूछा गया क्वेश्चन है कि यदि एफ बटन को तीन बार दबाया जाता है तो वर्ड डॉक्यूमेंट में क्या होता है, एक पैराग्राफ अनुच्छेद का क्या हो जाता है, चयन कर लिया जाता है। नेक्स्ट है, एक्सेल का यह फंक्शन पंक्ति डाटा को स्तंभ डाटा एवं स्तंभ डाटा को पंक्ति डाटा में प्रदर्शित करता है, क्या कहलाता है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस प्रकार से आपको एक्सेल से क्वेश्चन जरूर देखा जाएगा और आपको वर्ड से एग्जाम देखा जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम, एंटीवायरस, ये सभी मान लीजिए आपका मेन टॉपिक है, इन टॉपिक से एग्जाम में देखने को आपको मिलता है। तो इसका अगर हम राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर, यानी कि ट्रांसपोज कहा जाता है। जब किसी भी फंक्शन को डाटा को स्तंभ डाटा में तथा स्तंभ डाटा को पंक्ति पंक्ति डाटा में अगर प्रदर्शित करते हैं तो उसे हम ट्रांसपोज के नाम से हम जानते हैं। चलिए इसी प्रकार से नेक्स्ट हम क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर में खाली स्थान टैब का उपयोग कर स्लाइड मास्टर प्रदर्शित किया जाता है, तो इसे क्या कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा। पावर पॉइंट से भी देखिए आपको क्वेश्चन पूछा गया है। पावर पॉइंट का जैसे कि आप लोग डीसीए में या पीजीडीसीए में भी पढ़े होंगे, बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। पावर पॉइंट से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है और यह आसान क्वेश्चन है, लेकिन आप लोग पढ़ते नहीं हैं तो इसका राइट आंसर आप लोग नहीं दे पाते हैं। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यू। ठीक है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर में व्यू टैब का उपयोग कर स्लाइड मास्टर प्रदर्शित किया जाता है, ये सामान्य क्वेश्चन की श्रेणी में है। माइक्रो प्रोसेसर की गति को मापा जाता है, सभी लोग जानते होंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि गीगा हर्ट्ज से। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा, गीगा हर्ट्ज से माइक्रो प्रोसेसर की गति को मापा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गीगा हर्ट्ज की हर्ट्ज के द्वारा माइक्रो प्रोसेसर की गति को मापा जाता है। चलिए नेक्स्ट है प्रिंटर, जिसमें प्रिंटर हेड के कागज़ पर प्रभाव के दबाव से करेक्टर प्रिंट होता है। बहुत ही अच्छा है, प्रिंटर से क्वेश्चन रहता है और सभी से बन जाता है। इसे राइट आंसर होगा इम्पैक्ट प्रिंटर। इसका राइट आंसर क्या होगा, इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है, वह प्रिंटर है जिसमें प्रिंटर हेड के कागज़ पर प्रभाव के दबाव से करेक्टर प्रिंट होता है। जब किसी भी हम प्रभाव देते हैं, उसके दबाव से क्या होता है तो उसे हम इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर फिर नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है जिसमें हम कैरेक्टरों को बौछार के द्वारा उसमें किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक मल्टी फंक्शनल डिवाइस में शामिल होता है। मल्टी फंक्शनल, मल्टी का मतलब क्या होता है, बहुउद्देशीय डिवाइस, और फंक्शन मतलब क्या होता है, किसी कार्य करने की क्षमताओं को व्यक्त करता है। तो इसमें कौन सा ऐसा डिवाइस है जो मल्टी फंक्शनल डिवाइस है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, इनमें से सभी। इनमें से सभी का मतलब क्या होता है, प्रिंटर भी है, स्कैनर भी है और फोटो कॉपियर है, ये सभी मल्टी फंक्शनल है, यानी कि एक समय में कई कार्य करते रहते हैं। यह एक प्रोप्राइटरी यानी कि मालिकाना ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि सोलारी एक्सप्रेस। ठीक है, एक जो है प्रोप्राइटरी, ठीक है, प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर, यानी कि सोलारी एक्सप्रेस। सोलारी एक्सप्रेस जो है यह क्या है, प्रोप्राइटरी मालिकाना ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आता है। इसे भी आप याद रखेंगे, सोलारी एक्सप्रेस। उबंटू से क्वेश्चन पूछा गया है, ओपन सोलारिस से पूछा गया है, फ्री बीडीएस से पूछा गया है। तीन सभी क्वेश्चनों को भी आप देखेंगे। यह एक करेक्टर प्रिंट नहीं है, करेक्टर प्रिंट नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा, ये नंबर, यानी कि बेड प्रिंटर एक क्या है, करेक्टर प्रिंटर नहीं होता है, यह क्या करता है, लाइन प्रिंटर है। ठीक है, बैंड प्रिंटर एक लाइन प्रिंटर है, बृहद प्रिंटर है और एक बार में कई लाइन छापने की क्षमता रखता है, इसे हम बैंड प्रिंटर कहते हैं। एक एक करेक्टर प्रिंटर नहीं है। ठीक है, एक कंप्यूटर पेरिफेरल को कनेक्ट नहीं किया जा सकता है, इसका राइट आंसर बताना है। एक कंप्यूटर को पेरिफेरल को कनेक्ट नहीं किया जा सकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि बायोस को। ठीक है, एक कंप्यूटर पेरिफेरल को कनेक्ट नहीं किया जा सकता है बायोस से। बायोस को क्या होता है, बायोस जो होता है बी आई ओ एस होता है, जिसे हम कहते हैं बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो होता है, वो कंप्यूटर के पेरिफेरल को कनेक्ट नहीं किया जा सकता है, उससे कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, कंप्यूटर सिस्टम की बूटिंग के लिए आवश्यक है। बूटिंग के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर आवश्यक होता है, सभी लोग जानते होंगे। कंप्यूटर में जब हम प्रारंभ करते हैं तो उसके द्वारा एक प्रक्रिया संपन्न होती है जिसे हम बूटिंग कहते हैं, और बूटिंग में जो सॉफ्टवेयर यूज में आता है वह ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। इसका राइट आंसर बी नंबर होगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर के द्वारा ही कंप्यूटर का क्या किया जाता है, प्रारंभ किया जाता है या बूटिंग का प्रोसेस संपन्न होता है, जिससे हमारा कंप्यूटर खुलता है और डेस्कटॉप हमें दिखता है। कंप्यूटर में डीएमए से क्या तात्पर्य है, इस प्रकार से फुल फॉर्म भी आपको देखने को मिलते हैं। इसका राइट आंसर ए नंबर होगा, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। डीएमए का मतलब होता है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। तीन सभी चीज़ों को भी आप ध्यान रखेंगे कि कंप्यूटर्स में डीएमए का तात्पर्य होता है डायरेक्ट मेमोरी एक्सप्रेस, ठीक है, एक्सेस। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे तेज प्रोसेसर है? सबसे तेज प्रोसेसर की अगर हम बात करें इसमें तो आप लोग ने जानते होंगे कि जैसे कि कोर आई आर है, कोर आई सेवन है, कोर आई फाइव है, कोर आई थ्री है, तो ये क्या होता है, थर्ड जनरेशन। जो आई थ्री है वह थर्ड जनरेशन है, फाइव जनरेशन है, सेवन जनरेशन है, आई आर दिखा रहा है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कोर क्या होता है, आई सेवन। इसी प्रकार के कोर, कोर आई एट बन गया है, कोर ए नाइन बन गया है, एलेवन सॉरी टेन एलेवन तक बन गया है। तो इस प्रकार से आप कोर आपको जब कंप्यूटर लेने जाएंगे तो इस प्रकार की चीज़ें आपको देखने को मिलता है कि को, किस कोर का आप लेना चाहते हैं, किस जनरेशन का लेना चाहते हैं। तो सबसे तेज़ प्रोसेसर की अगर हम बात करें इसमें तो कोर आई सेवन है। इससे अगर तेज़ प्रोसेसर की हम बात करें तो कोर आई क्या होता है, एट है। अब तेज़ प्रोसेसर के मतलब क्या होता है, जब भी आप कंप्यूटर लेने जाते हैं तो आपको बताया जाता है कि किस कोर प्रोसेसर का चाहिए आपको, आ, किस जनरेशन का चाहिए। तो जनरेशन से मतलब यह होता है कि अपडेट होता है और सबसे तेज़ आपको अधिक कार्य करना है तो सबसे तेज़ प्रोसेसर वाले हम कंप्यूटर को परचेज करते हैं। तो इस प्रकार से कुछ आपको रेट भी ऊंचा देना पड़ता है। तीन सभी चीज़ों का ध्यान दिया जाता है। नेक्स्ट है कंप्यूटर नेटवर्क से या इनपुट आउटपुट डिवाइस एक साझा आम संसाधन है, तो क्या है इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि प्रिंटर। कंप्यूटर नेटवर्क में यह इनपुट आउटपुट डिवाइस एक साझा आम संसाधन है, यानी कि बिना इंटरनेट के द्वारा भी कंप्यूटर के द्वारा इनपुट आउटपुट डिवाइस को जोड़ा जाता है। और यह क्या है इसके अंतर्गत, इसका राइट आंसर हो जाएगा एटी का जो है सी नंबर होगा इसका राइट आंसर, यानी कि प्रिंटर वह चीज़ है जिसके द्वारा कंप्यूटर नेटवर्क में नेटवर्क में यह एक साझा आम संसाधन है। ठीक है, आम संसाधन का मतलब यह होता है कि किसी भी कंप्यूटर में हम दस्तावेज को अगर हम प्राप्त करना चाहते हैं तो प्रिंटर उसमें क्या होता है, आम संसाधन के रूप में हम ले सकते हैं। तो इस प्रकार के नए नए जो हम टेस्ट करा रहे हैं आप सभी के लिए, तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएंगे। हमारे टेलीग्राम ग्रुप एम के KNOWLEDGE GROUP पर भी आप जुड़ेंगे ताकि वहां पर भी आपको पीडीएफ वगैरह भी मिलेंगे, टेस्ट से संबंधित, करंट अफेयर से संबंधित तमाम सूचनाएं आपको वहां पर देखने को मिलेगा। और इसी प्रकार के नए नए हमारे वीडियो के लिए आप हमारे प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करेंगे ताकि आपकी सूचनाएं सबसे पहले प्राप्त हो। और मंडी इंस्पेक्टर की तैयारी हम आपको जरूर कराएंगे और सहयोग भी प्रदान करेंगे। और सभी जो रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा रहा है उन सभी क्वेश्चनों को एक तमाम तरह से और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को हम सिलेबस में जो है इनपुट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपको निश्चित रूप से एक अच्छा संदेश प्राप्त हो सके। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।